micro:bit में एक magnetometer sensor लगा है जो कि मैग्नेटिक फील्ड डिटेक्ट करता है। यूजली हम इस सेंसर को कॉम्पास की तरह यूज़ करते हैं, बिल्कुल वैसे ही जैसे कॉम्पास की नीडल नॉर्थ की डायरेक्शन को पॉइंट करती है। जो हमारा micro:bit है वो अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड डिटेक्ट करके हमें बताता है कि नॉर्थ किस डायरेक्शन में है। पर micro:bit जो है वो किसी भी मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड को डिटेक्ट कर सकता है और हम इस फीचर को यूज़ करते हुए इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट्स बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम magnetometer देखते हैं। तो magnetometer जो है वो इनपुट में जाकर, मोर में जाकर, यहाँ ये मैग्नेटिक फोर्स का जो प्रोग्रामिंग ब्लॉक है ये मैग्नेटिक फील्ड डिटेक्ट करता है और मैग्नेटिक फील्ड जो है वो एक्स वाई या जेड एक्सिस में या स्ट्रेंथ, जिसका मतलब है कि any of the three axis में मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ को डिटेक्ट करेगा। और मैग्नेटिक फोर्स का जो एसआई यूनिट है वो टेस्ला है और micro:bit जो है वो माइक्रो टेस्ला में हम मैग्नेटिक फोर्स की रीडिंग बताता है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि कैसे ये हम रीडिंग देख सकते हैं। तो हम यहाँ पे जाके मैं एक शो नंबर का ब्लॉक ला रहा हूँ और मैं कह रहा हूँ forever show the magnetic field, और हम कह सकते हैं strength which means doesn't matter X Y या जी किसी भी एक्सिस में होगी। और इसके बाद मैं इसको ट्रांसफ़र कर रहा हूँ। तो इस वक्त वैल्यू जो है वो अराउंड 64 के करीब है। और अगर मैं एक मैग्नेट जो है उसको पास ला रहा हूँ, जो स्ट्रेंथ है, मैग्नेटिक स्ट्रेंथ है, वो अब सडनली जंप कर गई है और अब रीडिंग है 1900 ऑड। ये जो मैग्नेट है ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग मैग्नेट है, इट्स अ नियोडाइमियम मैग्नेट। हम इसको एज अ ग्राफ प्लॉट कर सकते हैं। तो मैं एलईडी में जाके यहाँ प्लॉट ग्राफ की कमांड ला रहा हूँ और हम मैग्नेटिक फोर्स का ग्राफ देखना चाहते हैं। तो मैं कह रहा हूँ कि show the bar graph of magnetic force up to let's say 900। और अब मैं अगर इसको ट्रांसफ़र कर रहा हूँ, अब जो हमारा micro:bit है हम उसको लाइक अ मेटल डिटेक्टर भी यूज़ कर सकते हैं। तो अगर मैं कोई भी मेटल जो है उसको पास ला रहा हूँ micro:bit के, तो आप देख सकते हो कि वो micro:bit मेटल को डिटेक्ट करता है। अगर मैं कोई प्लास्टिक ला रहा हूँ तो मैग्नेटिक फील्ड में कोई भी वेरिएशन नहीं आ रहा है, और मेटल ला रहा हूँ तो मैग्नेटिक फील्ड जो है वो बदल रही है। और अगर मैं अपना नियोडाइमियम मैग्नेट वापस ला रहा हूँ तो इसकी स्ट्रेंथ जो है वो ऑलरेडी जब इतना ही डिस्टेंस है तब भी हमारे को फुल बार ग्राफ मिल रहा है। That means कि इस पर्टिकुलर मैग्नेट की मैग्नेटिक मैग्नेटिक फोर्स जो है वो बहुत स्ट्रॉन्ग है। तो इस तरीके से हम एक तो मेटल डिटेक्टर बना सकते हैं कि हमारा micro:bit बताएगा कि कहाँ पे मेटल जो है कहाँ पड़ा हुआ है। पर हम यही सेंसर यूज़ करके एक बहुत इंटरेस्टिंग door alarm भी बना सकते हैं। इसेंशली door alarm हमारा क्या होगा कि हम अपने डोर पर एक तरफ मैग्नेट लगा देंगे और एक तरफ micro:bit होगा, तो जैसे ही डोर खुलेगा हमारे micro:bit को पता चल जाएगा कि वो मैग्नेटिक फील्ड से बाहर चला गया है। तो इस तरीके से हम पता कर सकते हैं कि डोर जो है वो खुल गया है या बंद है। एंड ऑफ कोर्स हम उसको फिर एक नेक्स्ट लेवल पे ले जा सकते हैं कि जब भी हमारा डोर खुलेगा, क्योंकि ये जो micro:bit है और मैग्नेट जो है ये तो डोर पे फिक्स होंगे, पर हम रेडियो का फीचर यूज़ करते हुए ये भी कर सकते हैं कि ये जो micro:bit है वो एक रेडियो सिग्नल भेजे और एक और micro:bit में हम अलार्म या किसी और किस्म की इंडिकेशन दें कि कब जो है वो डोर क्लोज्ड है और कब डोर ओपन है। तो हम ये door alarm बनाना सीखते हैं। तो door alarm बनाने के लिए हम जो हमारा ट्रांसमिटिंग micro:bit है, यानी कि जो दरवाजे पे लगा हुआ है जो कि मैग्नेट के पास है, वहाँ पर हम अगर हम रेडियो यूज़ करना चाहते हैं तो हमें सबसे पहले रेडियो में एक ग्रुप सेट करना पड़ेगा ताकि हमारे सारे micro:bit सेम चैनल पर हों। तो मैं यहाँ रेडियो सेट ग्रुप 50 कर रहा हूँ। और उसके बाद हम चाहते हैं कि जब मैग्नेटिक फील्ड जो है वो एक वैल्यू से नीचे चली जाए, यानी कि जो हमारा micro:bit है वो मैग्नेट से दूर चला गया, यानी दरवाज़ा खुल गया, तो हम चाहते हैं कि हम एक रेडियो सिग्नल भेजें। और अगर दरवाज़ा बंद है, यानी कि हमारा जो micro:bit है वो मैग्नेटिक फील्ड में है, मैग्नेटिक फोर्स काफ़ी डिटेक्ट कर रहा है, तो वो सिग्नल भेजे कि डोर इज़ क्लोज्ड। तो ये सिग्नल भेजने के लिए हम पहले हम एक कंडीशनल स्टेटमेंट ला रहे हैं कि अगर जो मैग्नेटिक फोर्स की वैल्यू है वो एक लेवल से कम होगी तब हमें पता है कि डोर इज़ ओपन। तो ये करने के लिए फिर मैं एक कंपैरिजन में जाके यहाँ कह रहा हूँ कि if the strength of the magnetic field is less than say 150, तो हम यहाँ से मैसेज भेजना चाहते हैं कि डोर इज़ ओपन। तो हम रेडियो में जाकर यहाँ कह रहे हैं radio send string door open.
और एल्स अगर ये इससे ज़्यादा है, यानी कि जो दरवाज़ा है वो बंद है, हमारा micro:bit मैग्नेट के पास है, तब हम मैसेज भेजना चाहते हैं डोर क्लोज़। साथ ही हम चाहें तो हम इस micro:bit में कोई डिस्प्ले में कोई चीज़ डिपिक्ट कर सकते हैं ताकि हमें पता चले कि डोर जो है वो ओपन है या क्लोज़ है। तो मैं यहाँ बेसिक में जाके एक आइकॉन ला रहा हूँ और मैं कह रहा हूँ कि अगर डोर जो है वो बंद है तो फॉर एग्ज़ाम्पल let's say हम ये आइकॉन डिस्प्ले करेंगे, और अगर डोर जो है वो ओपन है तो हम इसको क्लियर क्लियर स्क्रीन करना चाहते हैं कि तब कुछ हमारा micro:bit जो है वो कुछ भी डिस्प्ले नहीं करेगा। तो ये जो है ये हमारा door alarm का ट्रांसमीटर है। तो मैं इसको रीनेम कर रहा हूँ door alarm ट्रांसमीटर, और इस प्रोग्राम को मैं अपने micro:bit में ट्रांसफ़र कर रहा हूँ और हम इसको टेस्ट करके देख सकते हैं। अभी कोई भी आइकॉन जो है वो डिस्प्ले नहीं हो रही है, और जैसे ही मैं मैग्नेट के पास ला रहा हूँ तो हमारे को ये आइकॉन मिल रही है। अगर मैं इसको दूर कर रहा हूँ तो ये डोर ओपन का मैसेज भेज रहा है, और अगर मैं इस मैग्नेट के पास ला रहा हूँ तो ये बता रहा है कि डोर इज़ क्लोज्ड। तो ये हमारा जो ट्रांसमीटर है ये ठीक काम कर रहा है। तो अब हम एक और प्रोग्राम लिखते हैं जो कि हमारा रिसीवर का प्रोग्राम होगा। तो सबसे पहले तो हमारे को ये जो हमारा सेकंड micro:bit है इसको भी सेम रेडियो चैनल पे लाना है। तो मैं कह रहा हूँ कि ये 50 है, और उसके बाद हमारे को देखना है कि जब हम रेडियो में स्ट्रिंग जो है वो रिसीव करें उसको चेक करना चाहते हैं। तो मैं एक लॉजिक में जाके फिर से एक कंडीशनल स्टेटमेंट ला रहा हूँ और मैं कह रहा हूँ कि हम एक स्ट्रिंग भेज रहे हैं door open door close. Logic में जाके ये वाला कंपैरिजन ला रहा हूँ इक्वालिटी का, जो कि स्ट्रिंग की इक्वालिटी चेक करता है, नॉट ये जो न्यूमेरिकल इक्वालिटी चेक करता है। तो मैं इसको ला के कह रहा हूँ कि if string is equal to door open, तो अगर डोर ओपन है तो हम मे बी कोई आइकॉन दिखाना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे कह रहा हूँ कि door open means maybe हम क्रॉस दिखाना चाहते हैं, और मे बी हम एक कोई अलार्म बजाना चाहते हैं। तो मैं यहाँ कह रहा हूँ कि play play some tone middle C. और दूसरी हमारी यहाँ पॉसिबिलिटी हो सकती है कि रिसीव्ड स्ट्रिंग जो है वो है डोर क्लोज्ड। तो उसके लिए मैं एक एल्स if की कमांड बना रहा हूँ और यहाँ डुप्लीकेट करके कह रहा हूँ कि if received string is door closed तो हम मे बी सिंपल एक आइकॉन दिखाना चाहते हैं, क्योंकि अगर दरवाज़ा बंद है तो it's all okay for us तो मे बी जस्ट अ टिक और मैं एल्स का ये स्टेटमेंट हटा हटा रहा हूँ। इस प्रोग्राम को मैं अब एक सेकेंड micro::bit में ट्रांसफ़र कर रहा हूँ। तो हम टेस्ट करके देख सकते हैं, ये जो हमारा micro::bit है, ये दरवाजे पे लगा हुआ है। तो क्योंकि अभी ये मैग्नेटिक किसी भी मैग्नेटिक फ़ील्ड में नहीं है तो ये एक सिग्नल एमिट कर रहा है कि डोर इज़ ओपन और हमारा जो रिसीविंग micro::bit है वो अलार्म बजा रहा है और हमारे को आइकॉन दिखा रहा है क्रॉस की। अब अगर मैं मैग्नेट इसके पास लाता हूँ तो हमारा जो डोर पे लगा micro::bit है वो अब मैग्नेट मैग्नेटिक फ़ील्ड में है। तो अब वो हमारे को यहाँ आइकॉन दिखा रहा है कि डोर इज़ क्लोज्ड और सेम सिग्नल ये हमारा रिसीविंग micro::bit रिसीव कर रहा है और इसलिए हमारे को यहाँ पर ये टिक मार्क मिल रहा है। अगर मैं मैग्नेट को हटाता हूँ तो ये जो हमारा micro::bit है ये बता रहा है कि दरवाज़ा खुल गया है और जो हमारा रिसीविंग micro::bit है वो अकॉर्डिंगली अलार्म बजा रहा है और क्रॉस डिस्प्ले कर रहा है। तो इसको हम एक्चुअली डोर में लगा के डेमोन्स्ट्रेट कर सकते हैं कि ये door alarm कैसे काम करेगा। तो आई होप आपको ये magnetometer बेस्ड प्रोजेक्ट्स पसंद आए और आप इनको बनाना ट्राई करोगे।